तो एप अनीश सिंग ठाकुर वेलकम बाक तो अमेजिंग लर्निंग वीडियो बहुत दिनों से आप सब लोगों का मन था कि मैं कोई अच्छा एक अलग टाइप का वीडियो बनाऊ जिससे कि प्राक्टिकल डे टुदे टेडिंग लाइफ में हेल्प मिले तो आप वी वीडियो इसले देखना चाहिए क्योंकि मैं आज टेक्निकल आनालेस अजय से इसक देखन आपने तो इस की फॉर्टी को हमने बात की थी लोगों मज़ा आने वाला इस वीडियो में मुझे मालूम है तो क्या गरेंगे हम चलेंगे सीधर पिछले एक मार्च सोटीन्ट और उस्रीर राज डियों को सब्सक्रीलिक्राइब फ्राइबASE्कूर्ण मार्च्वियोggかな तक हमने बात की थी कि यार अब मार्केट मैंने बताया था मार्केट विल गो बुलिश और तो मेनी रीजन्स फॉर दाट वी के नोट एक्स्टेन आल बाट रीजन्स ओवर यह हमारा काम आज है सिर्फ रीजन्स छोड़ना क्या न्यूस थी क्या रीजन था क्या डेटा पॉइ एंट्री बनती कहां पर ओके तो मैं सिर्फ दो इंडिकेटर्स यूज़ करूंगा आपके लिए फॉर दे सेक ओफ सिंप्लिसिटी आई विल बीजिंग ओनली नॉट टू इंडिकेटर मूविंग आवरेज हम पहले 200 मूविंग आवरेज का पावर देखेंगे मार्केट अगर अब खुलता है पावर के साथ अब खुलना मतलब बोलिश पावर को रिप्रेजेंट करता है और खुलने के बाद शुरुवाती 30 मिरिट्स में 30-45 मिरिट्स ने 50 मिरिट्स में वह एक इंपॉर्टेंट मूविंग आवरेज जैसे 200 के उपर आता है यहाँ पे खुलता अच्छा सेटप बनता है यू बाई not just because of simple engulfing candle but engulfing candle taking support from 200 moving average there was a gap up opening ठीक है बहुत बढ़ी हाँ सिंपल सी concept है 200 moving average पे सपोर्ट ले ऐसा नहीं कि बस था करके भाई कर लिया फेल भी हो सकता था यह नीचे भी गिर सकता था तो रेड कैंडल पे इंटरी नहीं करनी है ग्रीन पे करनी और स्पेशली जब ग्रीन दिन का हई तोड़ दे उस वक्त दिन का हई यह पॉइंट था तो आई होप एंट्री समझ में आगे अब सर एक्जिट समझ में नहीं आता कहां तक होड़ करूं का ना करूं पर काम करूं मैं बिल्कुल इस वीडियो को सिंपल रखना चा कहां लगाएंगे अब्वियस ही बात है इस स्कैंडल इस 200 मुविंग आवरेज के तो नीचे ही लगेगा उसमें भी इस विक के थोड़ा सान नीचे जैसे कि यह दिख रहे है आप लोगों को यह यहां पर लगेगा कहां पे इसके टिप के थोड़ा सा नीचे तो अराउंड ओके 49 50 रुपीज का स्टॉप लॉस है ठीक है और अगर हम तो आपको सिंपली इसको वन इस टू टू बनाना है तो आपको यह वन इस टू टू बना मतलब अराउंड अराउंड इस पोजीशन पे वन इस टू बनता है 4865 पे आपने अगर एंट्री की है तो आप आख बन करक कर रहे थे तो अगर spot chart index chart यहां पर आ गया quit कर दें यहां पर put shot करना चाहिए था या call by करना चाहिए था ठीक है तो यहां पर आपको exit करते है अब आप बोलेंगे लेकिन what about this अनीश इसका कैसे benefit उठाए नहीं उठा सकते उसको फिर आपको trailing करना पड़ेगा और अगले दि तो वह जूट बोल रहा है nobody in the world can take the tops and the bottoms of the stock market so simple analysis था market खुल गया अब अगले दिन क्या हुआ अब मैं moving average बंद कर देता हूं हम try करेंगे charts को एकदम clean रखनेगा अब मालूम था gap-up खुलेगा the market open gap-up बढ़ ये कोई normal gap नहीं था क्यों normal gap नहीं था क्योंकि ये एक special तरीके का gap था यहाँ पे extreme level का resistance था ठीक है जो नहीं break हो पा रहा था तो resistance था मतलब क्या होता अगर gap नहीं होता तो market को क्या करना था इस पे power के साथ breakout देना था और फिर उपर चले जाना था लेकिन ये breakout दे दिया किसने इस breakout को execute करने के पीछे किसका हाथ है gap का ये जो gap है ये कोई normal gap नहीं है हर समय आप चेक कर सकते हैं चार्ट्स पे जाके ये है breakaway gap मतलब वह gap जो breakout कर दे प्राइस के बदले काम कर दे ब्रेक आउट करने में इसे ब्रेकवे gap कहते हैं यह बहुत स्ट्रॉंग तरीके के gap होते हैं अगर यह उकर होते होते हैं नया आप्ट्रेंट चालू होता है लास्ट टाइम लास्ट यर नवंबर डिसमबर के असपास हु डिरेंगे आप क्या होता है खतंब भार मारंकेट विल फिल गो डिर्क्षन तो मुझे नहीं मालूम हमें नहीं मालूम जब भी ऐसे गääप होते है जब तक की दीन चुफलो इन यह दिन जुफ साइडवेर Systems और अगला दिन भी बपार जाएगा ये कैसे solve करें एक अब मैं आपको एक दो इंडिकेटर बोले थे मैंने moving average और एक और इंडिकेटर लगाऊंगा ADX मैंने आपको पढ़ाया हूँ मैंने आपको इसके उपर वीडियो बनाया हुआ है अगर आप लोग ध्यान देंगे तो जैसे ही बारा साड़े बारा बचता है 18 में का साड़े बारा बचता है 18 में के साड़े बारा बचने का आद you will see there is a decree हर एक green candle पे ADX की value 2 to 3 points drop हो रही है 18 में कोई drop हो रही है हो रही है 43 तक चला गया है Tuesday की दिन market open होता और लगतार value decrease होती लगतार value decrease हो रही है हो रही है हो रही है तो यह एक clear-cut answer था the right falling ADX is only good for option sellers तो यह दिन तो option selling या hedging करके चल लेंगा और जबी भी rising ADX मिलता है जी rising ADX नीचे मतलब इस तेन भी market move हो रहा है you will see the ADX हर candle पर आपको तीन से चार पॉंट इंग्रीज होता देखेगा एक दूसरा टूल है जिसके पहले वीडियो बनाए नहीं बनाए तो देख लेना मार्केट ने बताया कि मार्केट में कोई दम नीए एवन ये ब्रिक आउट भी इस ब्रेक आउट में बेरा भी मेरा लॉस हुआ मैंने यहां पे भी मैने शॉटकर अब मार्केट को और मार्केट केम बाक तो हमको यहां पर लॉस क्योंकि रीजन वही था मार्केट में अगर मैं मार्केट की मोमेंटम की वैल्यू चेक करूंगो देर वस नो मोमेंटम वर इट वस लैक टोटली फिनेश्ट ऑफ एटीनाइट सो लेस देखर आप लोगों कोई बात खो भी हमें फिर भी चांस लेना चाहीं इंडिकेटर प्र जाथा तो टिपेंटंट होनी सकते है इसक लिए इस से बिॉर लेकिन जब इसने ये ब्रेक खिया दिन का लोग क्या इसने मैं क्या किया जब यह गाब बना था ले कृट जो है क aç जोंट एक बार मार्केट आशुक करता है market निस breakdown को देके retest कि और वापस नीचे close हो गया आपस प्रिटी शोर तर नेक्स दे मार्केट विल भी वीक मार्केट ओपन होता है सीधे पहली एडल को breakdown करता है और फिर रॉंग तरीके से breakdown करता है प्राइज एंगलफिंग कैंडल के साथ और डेफिनेट सी बात है ब्रेकडाउन करने का सीजे नीचे नहीं थोड़ा एक रिवर्स लेगा लेता है अगें 50 से rejection लेता है मैं बस मार्केट वॉच्च कर रहा था बारा बजने का वेट कर था अर्राउंड ट्वेल ट्वेंटी की कैंडल पर मार्केट ने फिर से एक सपोर्ट लेवल का breakdown यहां पर ठीक है अब मैंना काम करता हूं आपको छोड़े टाइम फ्रेम पर लगए जाता हूं बहुत अच्छे समझ करता हूं तो मैंने देखा कि अराउंड अराउंड साड़े बारा बारा पच्छीस की गैंडल इस वक्त मैरे को दिन का लो ब्रेक होता देखा यही रीजन था नौ बड़े टाइम फ्रेम पर 15 मिनिट टाइम फ्रेम पर 50 मूविंग अवरेज ब्रेक होता येस उसके बाद द ट्रेंगुलर पैटन ऐसे बन रहा है कि अगर आप देखोगे तो यहां पर यहां पर प्लेस करके स्विक के जस्ट ऊपर अपना चलने देंगे स्टॉक को मार्केट पूल बैक करेगा दोगा और मार्केट ने बहुत बढ़िया मूव दिया गाईज बहुत बढ़िया मूव यहां तक का अब यही टार्गेट कैसे अचीव करें अभी एक तरीका बताने रिस्ट रेवर्ड वन इस्टू कर लो वन इस्टू 1.5 कर लो या तो या तो पिविट्स यूज करो मैंने पिविट्स कैसे उस करते हैं मैंने आपको बढ़ाया है पुराने वीडियोस में चितन तो यह भी तो बेस्ट है हाँ आप लोग के लिए यह बेस्ट हो सकता है वह क्या इंफर्मेशन है वह इंफर्मेशन है कि क्यू ना मैं बोला ना दो इंपोर्टेंट मुविंग आवरेज है एक बात बाता हूं 50 और 200 के उपर मैंने एक बहुत इंपोर्टेंट वीडियो बन आइस प्राइब कर रहे था है रहा है कि आपने यहां पर फ्रोफिट भी चला जाएगा तेकि फिर भी मैंने यहां पर क्विट क्यूं नहीं किया प्रोफिट नहीं यह क्या थमाइब को अपको बगल में देखाता हूं my target was this, this is my target guys, look at this, मैं यहाँ पर exit कर सकता था, फिर भी मैंने वेट किया, क्योंकि आज तक ऐसा नहीं हुआ होगा, कि market यहाँ पर आके 200 को भिना touch किये भाग जाए, वो उससे मिलने आता ही है, और यहाँ पर definitely support लेके फिर again market reverse होता है, यह support है बहुत बढ़ा, मैंने यहाँ तक cut target achieve किया, और जितना भी loss मैंने एक दिन पहले कहा था, उससे double से भी जादा मैंने recover कर लिए और अच्छा गासा वीक मेरा close कर लिया, मैंने fried Thursday के expiry के दिन पर ही, so this was the triangular pattern breakout, 50 moving average breakout और जो gap था, बहुत important था, वो टूड़िया था, important support टूटा, तो obviously market will fall, so this was the theory, totally simplistic theory to go ahead with this, okay, तो I hope आपको समझ में आया, अभी तक मैंने क्या किया, अब अगले दिन, Friday की दिन क्या कर सकते थे, एक और moving average बताया है, चेक जरूर करना 50-200, 50 देखो, the market खुल ही रहा है, उस पे ऊपर जा रहा है, नीची आ रहा है, support ले रहा है, पहली candle नहीं आपको बता दिया, this is a very bullish candle, why this is a bullish candle, this is a bullish candle, because it opened over here, तुरंट supply चेक किया, उसको demand चेक किया, demand मिली, market ने breakout दिया, open तोड़ा, open तोड़ के एक हाई बनाया, और लगभग लगभग, ओपर moving average को उपर close हो गया, बस boom, again if you don't understand कितना target लेना है, मैंने बता दिया आपको, यह flag and pole pattern है, फिर से market ने breakout दिया, उपर क दिखाऊं, आप कैसे पकड़ सकते हैं, volumes खुलते हैं, अगर आप ऐसे पकड़ सकते हैं कि volume लगा लिया, आप लोगों ने, आपको सिर्फ यह देखना है, बहुत कच्रा हो गया स्क्रीन पे, अभी देख लेना, टूंट का 50 का काम क्या था, entry, अभी entry के बाद ना, अभी target की बात कर लेते हैं, फिर volume बताता हूं, शायद mix हो जाएगा, मेरे को mix करना पसंद नहीं कोई भी चीज, मैं बत पढ़ाता हूं, तो long position हमें यहाँ पे enter करते हैं, इसे अपना stop loss रखते हैं, एक trade तो हमारा 1-2 का हमारा भाई यहाँ पे complete हो चुगा है, हमें आप exit कर देना है, खतम बात, हाँ, यह थोड़ा सा नीचे होगा, एक point, एक दो रुपे नीचे होगा, एकदम चिपका कि कभी stop loss नहीं रखना है, नहीं तो उसको बोलते हैं, tight stop loss, तो भाई देखो 1-2 हो चुगा है, आप exit कर दो, अब दुबारा intrig हो जो नहीं है, क्या करो, simple आपको मालूम है मार्केट को मैंने बताया हो है, आप लोगों को, impulsive, corrective, impulsive, wave number 1-2-3, right, trending, counter trending, trending, pullback, trending, market ऐसे move करता है, primary move, secondary move, primary move, market ऐसे move करता है, लेकिन यार, अगर सर लेकिन ऐसा हो गया, primary move, और यह यह नीचे घुश गया, तो कैसे बचे, तो उसको ऐसे बचते है, कि आप यह move देंगे, do you see higher volumes over there, yes, you see, और अगर, और अगर यह secondary move है, दूसरा वाला, जिसमें flag बनना है, यह वाला, secondary move है, यह वाला, तो उसमें lower volumes होंगे, do you see lower volumes, yes, I think you, it's visible, the volumes are lower volumes, तो यह एक, आपको advanced information है, कि भाई, अगर यह breakout देता है, इस candle पे दुबारा भाई करने का, दुबारा उस candle पे भाई करना है, time check करना है, कितना बज़ा है, अगर आपका 2 बज़ गया, तो अब्वियसी बात है, try for 1-1.5 now, if you are trying to take, second half trade ले रहे हो, 1-2 try मत करो, 1-5, 1-1 भी चलता, मैं तो बोलता है, अगर आपको breakout मिलता है, flag and pool के बाद का, कि बहुत कम यह fail होते है, तो यहाँ फिर से अगर हम long position activate करते हैं, मेरे साब से हमें करना चाहिक trend line raw, इसको ना मैं काम करता हूँ, यहाँ ऐसी line खीचता हूँ, 5 मिन टाइम फ्रेम खुलता हूँ, easy हो जाएगा, क्योंकि अब यह चीज पांच मिन टाइम फ्रेम पर ही देख रहे हो, बहले 15 मिट पैनलाइस का, दोनों देखना है, इसलिए दोनों देखना है, पांच मिन पर भी लोर वाल्यूम देखेंगे, यूल सी कि अपको यहाँ करना है, अगर हम यहाँ करेंगे, अब वाल्यूम का दूँ आपको क्यों करना हूँ, एक बहुत बड़ा सीक्रेट है, clarity, clarity in charts and mind can give you, it's a superpower, तो clarity लॉजिकल, obvious ही बात है, market इसके पहले इस level को आके छुके गया, तो यहाँ लगेगा stop loss, क्यों क्योंकि previous low बना हुआ, logical है, आप pivot भी उसकर सकते हो, पड़े हमाँ, pivot की भी ज़रूत नहीं हम लोगों को यहाँ पे, अब देखुआ, यह stop loss है, target मेरा बनना चीए, भाई, one is to one 1.5 और कोई लाला चानी, खतम बास बहार निकल जो, खतम, one is to one point five हुआ, exit करो, this is the secret of trading, कि first half में तो one is to two try करना ची, second half में flag and pole का flag, one is to five, लेकिन अब लेकिन इस पॉइंट का क्या, इतने रुपीस का क्या, भाई से छोड़ना पड़ता है, nobody is God in the stock market, who will take the exact tops and take the bottoms, it's a lie that people are doing I don't know for what, but I am trying to give you free education over here in my YouTube channel, I am trying to, मैंने तो आपको इसलिए backtest करके दिखाया और अब दिन बंदो चुका है, इसके आगे का क्या, हम मिलते हैं ना कल, market analysis video में, इसके आगे का plan करते हैं, discuss करते हैं, world market क्या कर रहा है, हमारा market क्या कर रहा हमारी sectors क्या कर रहे है, overall market movement कैसा था, bullish इसी रहा market ने फिर से higher closing दे दिया है, तो market analysis में बात करेंगे, ठीक है, okay, so I hope guys, आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा, इस video को देखने में, क्योंकि इसमें बहुत जादा learning attached है, मैंने कितने indicator यूज़ के, एक बात है, जितने भी use किये, इसके पहले video release कर रखाया, अगर moving average यूज़ किये, आज मैंने video बनाया, जाओ जाकर देखो, ADX यूज़ किया, उस पे video बनाया, जाकर देखो, pivots तो use भी नहीं किया, उस पे भी लिके मैंने video बनाया, भी web वाली strategy में, pivots बढ़ाया हुआ, उसके common basic price action, जादा तर क्या देखा, मेरे analysis 15 minute के time frame पे चल रहा ह है, क्योंकि वो काफी reliable है, वो बड़े target देता है, और 5 minute time frame में सिर्फ entry exit के लिए देख रहा हूँ, तो analysis जादा 5 minute में नहीं कर रहा हूँ, उस से मैं theory बना रहा हूँ, lower highs बन रहे हैं, कहां flag and pole में, volume क्यों check कर रहा हूँ, just to check out कि कहां पे trending move आ सकता है, कहां पे नहीं, जहां अगर आपने आपको सभाल लेगा, अगली candle engulfing बनेगी, आप वापे बाए कर सकते हो, this is technical analysis, पता नहीं लोगों ने क्यों इतना कॉम्लिकेटर कर रहा है, जूट बना रहा है, कितना कट्धे नहीं, यह करना पड़ता है, वो करना कुछ नहीं, टोटल प्राइज आक्शन, basic indicators, and मैं बता दूँ ट्रेडिंग का सबसे बड़ा secret, जो कोई शेर नहीं करता है, it's total psychology, it's coming from here, the trader, मैंने एक मूवी देखी रिसेंटली, गोल्फ के ऊपर, उसमें, मतलब एक उस गोल्फर ने बोला, अग गोल्फर has only one opponent, that is himself, खुझ से लढ़ना होता है, सही तो बात है, stock market म क्या करता है, नहां दो के बैठके कपने computer के सामने, laptop के सामने, mobile के सामने, खुद ही तो बैठता है भाई, nifty bank, nifty, reliance को दुश्मन समझता, loss होता है, तो जबकि दुश्मन तो आप खोद हो, if you work on yourself, on your development, मैं बता रहा हूँ, stock market trading के चार segments होते, चार quadrant होते, टेकनिकल्स, एक ह जर्नल राइटिंग के है, जर्नल रिविंग, पूरी चीज़ें, जब तक चारों नहीं मिलेगा, ना, in fact, कोई बंदर technical analysis में बहुत अच्छा होगा, मेरे से अच्छा होगा, कोई मैं बोलता हूँ, market analysis में नहीं कमा पायता, क्योंकि उसका risk management poor होता है, वो ठीक होता है, तो psychology लॉस हुआ, बट यह हुआ, मेरी calculation के हिसाब सुआ, कोई problem नहीं है, आगले दिन profit हुआ, हाँ, वो loss से बड़ा होना चाहिए था, loss से double था, तो यह जब तक calculation बैटेगी risk reward के minimum one is to two, आपका काम चलता जाएगा, लेकिन अगर आप loss पे बहुत दुखी हो जाएंगे, losses are simple, losses are like expenses, कोई भी business earn करने के लिए expense देना पड़ता है, अगर मैं laptop बेच रहा हूँ, वो भी online बेच रहा हूँ, तो भी मेरे को online advertisement करना पड़ता है, Amazon को मेरे को commission देना पड़ेगा, मुझे internet का fees भरना पड़ेगा, मुझे बहुत कुछ कुछ करना पड़ेगा, तो वो जो खर्चा है को मेरा losses की तरह है, the secret of any other business is to keep your losses less and profits more है ना, तो बस हुई है यार, तो ठीके गाई, so I hope बहुत दिनों बाद, आराम से है, बहुत दिनों बाद मैंने एक अच्छा आप के लिए technical analysis related video बनाया, जो आपको काम आएगा, I am pretty sure इस वीडियो को दो-तीन बार देखे, आपने charts पर जाए, लग-लग stocks पर जाए, करेंगे, मैंने सिर्फ निफ्टी पर कहें, nifty represents overall the best 50 companies in India, तो लगबाग उन सब पर मैच होगा, जो हमारी best companies, अच्छी companies, अच्छी companies, अच्छी companies, अच्छी companies, अच्छी companies, बैंक निफ्टी पर तो हो गए होगा, यह सेम, कई लोग बोलते है, आ लाईक देखने मिलेगा, मेरे को, अगर मेरे को लाइक्स, जादा देखने मीलेंगे, अगर, तो फिर मैं ऐसे वीडियो और बनाने की सोचुँआ को, कि आर-गी गोल्ड आ私 करें बता एंवे बानाता हो ऑन बाई माई जानक वन बास्ट और स्टेब एहिव रयरी लाइक deflect Lev बहुत सरे यूट्यूब वी देखता हूं धर-धर क्या चल रहा है ट्रीडिंग की दुनिया में बट कमेंट्स जो इंगेजमेंट मुझे हमारे बूमिंग बूस चैनल पर देखने मिलता है लिटरली ब्लेस्ट बहुत अच्छा लगता आप सब जो कमेंट करते हो तो प्लीज कीप दूइंग एट रेली हेल्पिंग मी और चैनल तो फाइनली ट्रेडिंग की बाद करू अब स्टॉक्स भी मैं यूज कर रहा हूं फॉर सम्ट्रेडिंग्स फॉर इंवस्टेंग और रिशेंटली मैंने एक और ब्रोकर नाम नहीं लेना चाहिए यूज करने क कोशिश की एलगो ट्रेडिंग के लिए कुछ अमाउंट आर फस गया बोर हो गया मतलब जब मैं विड्राव भी करने की अमाउंट तो मैं लगा यह क्या पुराने जमाने का इंटरफेस है जिरोधा इस दे बेस्ट ट्रेडिंग प्लाटफॉर्म टू ट्रेड फास्ट ट्र जो आप दे सकते हैं और डिफिनिटलों के चकर में आता है करो जो आप डिप्रेस करते इंटीवेट करते कि यह तो यह कर रहा है वो कर रहा है आप जिसको लाइफ न आगे बढ़ने ना प्लीज गाइस मेरे इक बात सुनो यह भले भगवत गीता से आई है लेकिन मैं तो अलग तरीकी समझे बात में बता चला कि भगवत गीता में भी इसी तरीकी की वड़िक है आउट्पूट के बारे में मत सोचो आग सिफ इंपूट के बारे में सोचो आप क्या अपनी लाइफ नहीं बदल चानले और अगे, I'll see you soon in the very next video. Bye. I really enjoyed making this video. Thank you so much guys. Bye.